Captain Underpants 2017 में बनी एक Family comedy movie है। आईएमडीबी पर इसकी रेटिंग 6.2 है। So hey guys, welcome back to your own channel Cinema at Home. कहानी की शुरुआत होती है फोर्थ स्टैंडर्ड में पढ़ रहे दो बच्चों से, जॉर्ज और हेरोल्ड। दोनों का ही इंटरेस्ट कॉमिक्स और cartoon कैरेक्टर बनाने में था, जो उनके प्रिंसिपल को बिल्कुल भी पसंद नहीं आता और वो उनकी कॉमिक्स बुक फाड़ देता है। जॉर्ज और हेरोल्ड दोनों ही बहुत ही शरारती बच्चे थे, जो प्रिंसिपल को हमेशा परेशान किया करते थे, जिससे प्रिंसिपल उनसे बहुत तंग आ चुका था। और फाइनली प्रिंसिपल ने ये डिसाइड कर दिया था कि दोनों को अलग अलग क्लास में रखा जाए। क्लास में एक दिन दोनों को पता चलता है कि प्रिंसिपल से उनकी कंप्लेंट करने वाला और कोई नहीं बल्कि उनकी क्लास का ही एक पढ़ाकू स्टूडेंट मेलविन था। तभी प्रिंसिपल एक अनाउंसमेंट से सबको ये बताते हैं कि नेक्स्ट डे सबको अपने साइंस प्रोजेक्ट शो करने हैं। सब उसकी तैयारी में लग जाते हैं। इधर जॉर्ज और हेरोल्ड दोनों अपने ट्री हाउस में आ जाते हैं, जहां पर उन्होंने ढेर सारी कॉमिक्स बनाई होती है, जिसमें एक कॉमिक्स कैरेक्टर का नाम कैप्टन अंडरपैंट होता है। अगले दिन स्कूल में सभी को अपने प्रोजेक्ट शो करने होते हैं। ऐसे में जॉर्ज और हेरोल्ड को एक शैतानी सूझती है। वो दोनों ही उस पढ़ाकू स्टूडेंट मेलविन के बनाए टर्बो टॉयलेट में गड़बड़ी करने की कोशिश करते हैं, जिससे मेलविन टर्बो टॉयलेट की प्रेजेंटेशन नहीं दे पाता। अगले दिन दोनों को प्रिंसिपल ऑफिस में बुलाया जाता है, जहां मेलविन और प्रिंसिपल दोनों उन्हें बताते हैं कि उन दोनों ने कल टर्बो टॉयलेट में जो गड़बड़ी की थी उसे स्पाई कैम में रिकॉर्ड कर लिया गया है। अब प्रिंसिपल फाइनली यही डिसाइड करते हैं कि उन दोनों की क्लास चेंज कर दी जाए ताकि उनकी शैतानियां कम हो। ऐसे में वो दोनों ही बहुत परेशान हो जाते हैं। अगले दिन वो दोनों प्रिंसिपल ऑफिस में जाकर उस स्पाई कैम को चुराने का डिसाइड करते हैं, लेकिन तभी उन्हें अपनी कॉमिक्स बुक वहां पर मिलती है और अचानक से प्रिंसिपल भी उन दोनों के सामने आ जाता है और उन दोनों से कहता है कि मैं जानता हूँ तुम दोनों से स्पाई कैम को चुराने के लिए यहाँ पर आए हो। अब प्रिंसिपल उनके क्लासरूम चेंज के नोटिस पर साइन करने ही वाला होता है कि तभी जॉर्ज अपनी हिप्नोटाइज करने वाली रिंग से प्रिंसिपल को अपने कंट्रोल में कर लेता है। वो दोनों अब जैसा कहते हैं प्रिंसिपल वैसा ही करता है। ये देखकर दोनों बहुत ही ज्यादा खुश हो जाते हैं। अब वो दोनों प्रिंसिपल का हुलिया अपनी बनाई कॉमिक्स के एक कैरेक्टर कैप्टन अंडरपैंट्स की तरह कर देते हैं। प्रिंसिपल भी जो अब कैप्टन अंडरपैंट्स बन चुका है अपने आप को सुपर हीरो समझने लगता है और ये देखकर दोनों लोट-पोट होकर हंसने लगते हैं। प्रिंसिपल ऑफिस से बाहर निकलकर कैप्टन अंडरपैंट लोगों को बहुत ही ज्यादा परेशान और दुखी करना शुरू कर देता है, जिससे वो दोनों भी परेशान हो जाते हैं। अब वो दोनों कैप्टन अंडरपैंट को किसी तरह अपने ट्री हाउस में लेकर जाते हैं, लेकिन वहां गलती से पानी की कुछ बूंदें कैप्टन अंडरपैंट के मुंह पर पड़ती हैं, जिससे उसे सब याद आ जाता है, लेकिन वो बेहोश हो जाता है। अब ऐसी ही हालत में वो दोनों प्रिंसिपल को उसके घर छोड़ आते हैं। नेक्स्ट डे स्कूल में दोनों की ही क्लासरूम चेंज होनी थी, लेकिन वो दोनों ही प्रिंसिपल को चुटकी बजा के दोबारा कैप्टन अंडरपैंट्स में बदल देते हैं। उसी समय प्रिंसिपल के पास साइंस टीचर के इंटरव्यू के लिए एक कैंडिडेट आता है। अब क्योंकि प्रिंसिपल कैप्टन अंडरपैंट्स है, इसलिए बिना सोचे समझे वो उस कैंडिडेट का सिलेक्शन कर लेता है। नए साइंस टीचर की क्लास सारे बच्चे अटेंड करते हैं। अपना इंट्रोडक्शन देते हुए वो साइंस टीचर अपना नाम प्रोफेसर पी बताता है। साथ ही साथ प्रोफेसर पी ये भी बताता है कि वो सारी दुनिया से हंसी को एकदम खत्म करना चाहता है। उसकी ऐसी अटपटी बात सुनकर कोई भी स्टूडेंट उससे एग्री नहीं करता सिवाय उस पढ़ाकू स्टूडेंट मेलविन के। जॉर्ज और हेरोल्ड दोनों ही प्रिंसिपल ऑफिस में आते हैं और चुटकी बजाकर प्रिंसिपल को Captain Underpants में बदल देते हैं और प्रोफेसर पी की फाइल मंगवा लेते हैं, जिसमें वो उसके डॉक्यूमेंट में उसका पूरा नाम प्रोफेसर पॉपी पैंट्स देखते हैं। ये नाम देखकर वो दोनों बहुत ही ज्यादा हंसने लगते हैं क्योंकि वो उनके कॉमिक कैरेक्टर का कॉमेडियन नाम होता है। साथ ही साथ क्लास के बाकी बच्चे भी प्रोफेसर के नाम की वजह से उनका मजाक बनाने लगते हैं और उन पर खूब हंसी उड़ाते हैं। प्रोफेसर पी गुस्से में आग बबूला होकर उन दोनों को प्रिंसिपल के पास लेकर जाते हैं, लेकिन प्रिंसिपल क्योंकि अभी कैप्टन अंडरपैंट है इसलिए प्रिंसिपल उन दोनों को किसी तरह की कोई पनिशमेंट नहीं देता, जिससे प्रोफेसर पी और भी ज्यादा गुस्से में आ जाता है। अब प्रोफेसर पी सबसे बदला लेने के लिए उस पढ़ाकू स्टूडेंट मेलविन को अपने साथ शामिल कर लेता है और एक्सपेरिमेंट करना शुरू कर देता है, जिससे कि वो दुनिया से बच्चों की हंसी को एकदम खत्म कर सके। अब दोनों ही मेलविन के बनाए टर्बो टॉयलेट को एक बहुत ही जायंट टॉयलेट में कन्वर्ट कर देते हैं और वो पूरी दुनिया में तबाही मचाना शुरू कर देता है। ये देखकर जॉर्ज और हेरोल्ड बहुत ज्यादा परेशान हो जाते हैं। अब वो अपने प्रिंसिपल को Captain Underpants में कन्वर्ट कर देते हैं, लेकिन उसमें किसी तरह की कोई सुपर पावर ना होने की वजह से प्रोफेसर पी उसे पकड़ लेता है। जॉर्ज और हेरोल्ड ये सब देखकर प्रोफेसर पी के पास आते हैं और उससे माफी मांगते हैं, लेकिन प्रोफेसर पी बहुत ज्यादा गुस्से में होता है और उन दोनों को पकड़ लेता है और इसके साथ ही साथ उनके दिमाग को रीड करके उसमें से हंसी गायब करने की कोशिश करता है, लेकिन उसी वक्त उन दोनों की हंसी रुकती ही नहीं है, जिससे उस टर्बो टॉयलेट में ही खराबी आ जाती है और एक ब्लास्ट के साथ वो टर्बो टॉयलेट खराब हो जाता है। अब हमें दिखाया जाता है कि प्रोफेसर पी ने एक गन का इन्वेंशन किया होता है जो छोटी चीजों को बड़ा और बड़ी चीजों को छोटा कर देती है। वहीं हम देखते हैं कि Captain Underpants के पास एक सुपर पावर आ जाती है और इसके साथ ही साथ प्रोफेसर पी की गन भी उसके हाथ लग जाती है, जिसका यूज वो प्रोफेसर पी पे करता है। लेकिन ये क्या, प्रोफेसर पी एक जायंट प्रोफेसर पी में कन्वर्ट हो जाता है और गलती से कैप्टन अंडरपैंट वो गन अपने पे ही शूट कर लेता है, जिससे वो साइज में बहुत ही छोटा हो जाता है, जिससे गन छूटकर उसके हाथ से नीचे गिर जाती है और जॉर्ज और हेरोल्ड के हाथ में लग जाती है। वो दोनों कैप्टन अंडरपैंट को शूट करके बड़ा करने की कोशिश करते हैं, लेकिन गलती से जॉर्ज का हाथ बड़ा हो जाता है। जॉर्ज और हेरोल्ड अब उस गन की हेल्प से प्रोफेसर पी को साइज में बहुत ही छोटा कर देते हैं और उसे पकड़ने की कोशिश भी करते हैं, लेकिन साइज में बहुत छोटा होने की वजह से प्रोफेसर पी एक मधुमक्खी पर बैठकर वहां से दूर निकल जाता है। थोड़ी ही देर में वहां पर पुलिस भी आ जाती है, लेकिन तभी कैप्टन अंडरपैंट उन दोनों को वहां से लेकर चला जाता है। अब जॉर्ज, हेरोल्ड और कैप्टन अंडरपैंट उन दोनों के ही ट्री हाउस में हैं, जहां पर वो दोनों डिसाइड करते हैं कि वो इस तरह की हरकतें अब बिल्कुल भी नहीं करेंगे और प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग अपनी क्लासरूम भी चेंज करवा लेंगे। साथ ही साथ वो दोनों प्रिंसिपल को हिप्नोटाइज करने वाली उस रिंग को भी डिस्ट्रॉय कर देते हैं और सब पहले की तरह नॉर्मल हो जाता है। और इसी के साथ ये मूवी यहीं खत्म हो जाती है। तो मिलती हूँ अब आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।